हेलो एवरीवन, आपका मेरे चैनल GK Guruji पे स्वागत है। हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट करेंगे polity और फर्स्ट लेक्चर है making of Constitution और फर्दर लेक्चर polity पे आगे continue किए जाएंगे। So I want to give a brief on making of Constitution. So guys, पहले Constitution assembly बनाई गई थी जिसके बेसिस पे ये Constitution बना है। उस assembly जैसे अभी राज्यसभा लोकसभा मिलकर पूरे देश के लेजिस्लेशन को पास करती हैं, वैसे ही ये Constitution assembly बनाई गई थी। और उसके अंदर ये सारा जो Constitution बना है डिफरेंट कंट्री से लेकर बोरो कर करो जैसे भी इसकी प्रोविज़न इसमें फ्रेम की गई हैं। We are we are directly starting with the questions. Who had given the idea of uh, Constitution Assembly first? So it was given by M N Roy. M N Roy ने ये आइडिया दिया था पहले Constitution assembly बनाने का 1934 में, जो कम्युनिस्ट पार्टी of इंडिया से बिलोंग करते थे। और second question guys, first British proposal which mention the Constitution Assembly first time. So guys, August offer में 1940 में इसको पहले ब्रिटिश ने प्रोविज़न दिया था कि ये Constitution assembly आप बना सकते हो, पर उसके बाद गवर्नमेंट कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने इस पर अग्री नहीं किया था। और गाइस गाइस थर्ड क्वेश्चन है, under which plan finally Constitution Assembly was formed. और कौन सा ब्रिटिश का प्लान था जिसके अंडर ये Constitution assembly फाइनली फॉर्म की गई थी? ये कैबिनेट कैबिनेट मिशन प्लान था, 1946 के अंडर आया था। और इसके जो हेड थे वो थे पैट्रिक लॉरेंस थे इसके हेड, और जो और दो भी दो और साथ में थे लोग। और गाइस फोर्थ क्वेश्चन है, what was the strength of the Constitution Assembly? So total strength was 389 members, 296 present represent British India and 93 princely states. So guys, इसको Constitution assembly जैसे अभी राज्यसभा और लोकसभा में मेंबर हैं, पहले Constitution assembly मेंबर होते थे और वो टोटल थ्री एटी नाइन है। जैसे अभी लोकसभा में फाइव फिफ्टी हैं और राज्यसभा में टू फिफ्टी टू हैं, और वैसे ही वहाँ पे भी थ्री एटी नाइन मेंबर्स थे। So next question guys, was the Constitution Assembly fully elected bodies? जैसे हमें पता है कि अभी लोकसभा जैसे फुली इलेक्टेड बॉडी है तो हम अज्यूम करते हैं कि वो भी फुली इलेक्टेड बॉडी होगी, तो ऐसा नहीं था, वो पार्शली इलेक्टेड और पार्शली नॉमिनेटेड बॉडी थी। So next question guys, when first session of Constitution Assembly was held? जो पहला सेशन है Constitution assembly का 9 दिसंबर 1946 को हुआ था। ये अक्सर exam में कई बार पूछ लिया जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है guys, how much time it took to finalize the Constitution? So guys, इसको दो साल ग्यारह मंथ और अठारह दिन लगे थे इसको फाइनलाइज करने में। और ये एक बार फाइनलाइज कर दिया गया था ट्वेंटी सिक्स नवंबर नाइनटीन फिफ्टी को और फोर्टी नाइन को सॉरी, और बट इसको आगे इनेक्ट नहीं किया गया था क्योंकि हमें रिपब्लिक डे नाइट जैसे होता है ट्वेंटी सिक्स जनवरी नाइनटीन फिफ्टी को इन्होंने हमने पूरा इनेक्ट किया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन है guys, objective resolution moved by whom in Constitution Assembly? Like we know that objective resolution होता है चाहे गाइस जैसे प्रियम्बल है Constitution assembly में, अपने Constitution में, और उसको किसने मतलब आगे मूव किया था, ये अक्सर पूछा जाता है। UPPSC में भी इसको, इस क्वेश्चन को पूछा है, SSC में बहुत बार इसको पूछा है। तो इसका आंसर गाइज है जवाहरलाल नेहरू ने इसको प्रपोज किया था कि Constitution के आगे एक प्रेम्बल होना चाहिए, जैसे like we all know that what is preamble. So next question, who was provisionally appointed as the president of Constitution Assembly? Guys एक प्रोविजनल मेंबर, प्रोविजनली अपॉइंटेड होता है, एक परमानेंटली अपॉइंटेड होता है। तो प्रोविजनली Constitution का हेड किस assembly का किसको हेड बनाया गया था? डॉक्टर सचेंद्र सिन्हा को बनाया गया, जो बिहार से बिलोंग करते थे। गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was appointed as a permanent president of Constitution Assembly? वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, वो भी बिहार से बिलोंग करते थे और वो आगे ही परमानेंट बने थे और अपने फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी वही बने थे। Who was appointed as a constitutional adviser of the assembly? B N R Rao. ये गाइज जो Constitution assembly को एडवाइस दे रहा था बार बार, वो उनका नाम था B N R Rao. Who was appointed as the head of the drafting committee? जिन्होंने एक्चुअली में Constitution को ड्राफ्ट किया है, उसके हेड कौन थे कमेटी के, तो उनका नाम है doctor B R Ambedkar. So which prominent personality did not join the Constitution Assembly? As we know that हम मोस्ट ऑफ अज्यूम कर लेते हैं कि महात्मा गांधी ने uh, क्योंकि स्ट्रगल में बहुत पार्ट लिया है तो हम सोचते हैं कि Constitution assembly में भी पार्ट लिया होगा, पर उन्होंने Constitution assembly में नहीं पार्ट लिया है। Guys on which date Constitution was declared passed? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को Constitution डिक्लेयर कर दिया था कि वे ये पास हो गया, पर फुली इनेक्टेड नहीं हुआ था, हमने जैसे आपको पहले भी बताया है। सो फुली इनेक्टेड कब हुआ था? जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 26 जनवरी 1950 को ये फुली इनेक्ट हुआ था। और जो हमारा Constitution पहले बना था, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उसके, उसमें कितने आर्टिकल्स थे, कितने स्केड्यूल्स थे, कितने पार्ट्स हैं। Like we all know that amendments होती रहती हैं, तो ये भी पूछ लेते हैं कि पहले कितने आर्टिकल्स थे, स्केड्यूल थे, पार्ट थे। सो, तब जब इनेक्ट हुआ था लाइक ट्वेंटी सिक्स जनवरी नाइनटीन फिफ्टी में, तब उसमें थ्री नाइन्टी फाइव आर्टिकल्स थे, एटीन पार्ट्स थे और आठ स्केड्यूल्स थे। बताना चाहता हूँ कि ये अपना Constitution है, ये आर्टिकल्स में, पार्ट्स में, स्केड्यूल्स में डिवाइड हुआ हुआ है। ये एक तरह की क्लासिफिकेशन है। इसमें कुछ डन है कि अभी कितने आर्टिकल्स हैं, स्केड्यूल्स हैं, पार्ट हैं Constitution में। सो अभी फोर सिक्सटी फाइव आर्टिकल्स है, सॉरी मिसप्रिंट हो गया थोड़ा सा, आप दोबारा इसको नोट डाउन कर लीजिए। बारह स्केड्यूल्स हैं, ट्वेंटी फाइव पार्ट्स हैं। So who headed union power committee? Guys आपको बताना चाहता हूँ कुछ कमेटीज़ बनाई गई थी डिफरेंट डिफरेंट, उनको डिफरेंट डिफरेंट प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज़ ने हेड किया था और उनके अंडर ही सारा मतलब Constitution फ्रेम हो रहा था। जैसे कि आपको बताया कि ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड डी बी आर अंबेडकर थे, जैसे वैसे ही हेडेड किया था। यूनियन power कमेटी को किसने हेड किया था? जवाहरलाल नेहरू। गाइस ये कमेटीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, UPPSC से लेकर स्टेट पीसीएस, SSC में सभी जगह ये पूछी जाती हैं।
सो, कोई भी exam दोगे एसआई का, छोटे से छोटा exam भी दोगे, बड़े से बड़ा, हर exam के लिए ये रेलेवेंट है। Who headed the Union Constitution Committee? Jawaharlal Nehru ने इसको फिर दोबारा हेड किया था। ये और कोई ऐसा नहीं है कि एक कमेटी को हेड एक ही हो सकता है, वो मतलब एक पर्सन डिफरेंट डिफरेंट कमेटीज़ को हेड कर सकता है। Who headed provincial constitution committee? So इसको सरदार वल्लभ भाई पटेल ने हेड किया था। Who headed advisory committee on fundamental rights, minorities and tribal and excluded areas? इसको सरदार पटेल ने हेड किया था guys. So next question guys, who headed rule of procedure committee? So इसको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने हेड किया था। Who headed state committee regarding negotiation with states? इसको जवाहरलाल नेहरू ने आ, किया था। इसको गाइज कंफ्यूज नहीं करना है, Sardar Vallabh Bhai Patel like we know that वो सारी स्टेट्स की एडजस्टमेंट वही देख रहे थे, पर स्टेट कमेटी को जवाहरलाल नेहरू ने हेड किया था। Who headed steering committee? So इनको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने हेड किया था। बताना चाहता हूँ कि इन कमेटीज़ को एग्जैक्ट याद रखिए क्योंकि ये बहुत कंफ्यूजिंग है और आपको आपके मार्क्स भी कटवा सकते हैं। ये जैसे नेशनल फ्लैग कब अडॉप्ट किया था, एंथम कब अडॉप्ट किया था, ये भी एक Constitution मेकिंग का ही पार्ट है। So now we are starting, when was को national flag, when was national flag was adopted, कब नेशनल फ्लैग हमने कब अडॉप्ट किया था। सो गाइज ये हमने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को कर लिया था। गाइज इसको ये मत कर सोचना कि 1949 में हुआ था, ये बहुत ही कंफ्यूजिंग रहता है। When was national anthem adopted? ये 24 जनवरी 1950 को अडॉप्ट कर लिया था। इसको ये मत कंफ्यूज करना कि ये 26 जनवरी को अडॉप्ट किया था। When was national song adopted? ये 24 जनवरी 1950 को किया था। इसको 47 से फिर मत कंफ्यूज करना please. Which provision of the constitution enacted on 26 January 1949? कुछ प्रोविज़न ये थी जब फाइनल Constitution बन गया था तभी की तभी इनको इनेक्ट कर दिया गया था, क्योंकि वो मतलब कंट्री चलाने के लिए बहुत ही अर्जेंट थी। तो कुछ कुछ ऐसे मैंने लिखी हैं, आप और भी हैं बहुत सारी, इसको इसमें आप अंडर आ जाती हैं citizenship, elections and provisional parliament. So इनको इनेक्ट करना उस टाइम पे बहुत ही ज़रूरी था। सो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Constitution assembly जो बनाई गई थी, Constitution assembly यूनिकैमरल थी या बाई कैमरल थी? हम एज्यूम कर लेते हैं कि बाई कैमरल होगी। जैसे हमें पता है कि इंडिया में अभी बाई कैमरल सिस्टम ही चलता है, लाइक पार्लियामेंट है उसमें लोकसभा है, राज्यसभा दो है और प्रेसिडेंट भी आते हैं, like but it was a unicameral in nature. और इसमें कोई राज्यसभा नहीं थी, ये एक सिंगल थी। So next question guys, voting system adopted by the constitution assembly. जो assembly थी उसमें वोटिंग सिस्टम, जैसे हमें पता है डायरेक्ट वोटिंग अभी हम देख रहे हैं, अभी जैसे कोई भी लोकसभा के वोट होते हैं उसमें डायरेक्ट वोटिंग होता है, पर इसमें सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम था जो अभी फ़िलहाल अभी जो अभी जो यूज़ हो रहा है वो प्रेसिडेंट के इलेक्शंस में हो रहा है और राज्यसभा के इलेक्शंस में हो रहा है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम। ये थोड़ा सा कम्प्लेक्स है, इसलिए इसको हम डायरेक्ट इलेक्शन में जो लोकसभा के इलेक्शंस उसमें यूज़ नहीं कर पाते हैं। सो गाइस इसका आज का लास्ट क्वेश्चन ये है कि Last session of constituent assembly कब हुआ था? 24 जनवरी 1940 को लास्ट सेशन हुआ था, इसको आप ज़रूर ध्यान में रखें। सो गाइज़, आपको ये अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। और हम ऐसे ही पूरी polity पढ़ाएंगे। अगर हमारा टीचिंग का तरीका अच्छा लगा हो तो इस चैनल को प्यार दीजिए और thank you.